जुनून देख सकते हैं मुखर जीनगर में आके बच्चे किसी तरीके से तयारी करते हैं यहाँ पे अभी दिबिकिर्ती सर जिनका नाम पूरा देश जानता है पूरी अपने इंडिया जानती है उनकी ओनलाइन क्लास यहाँ पे ले रहे थे दोस्तों हमें एक और रूम मिल चुका है जो कि बेहत खुबसूरत है और यह द्रेश्टी के स्टूडेंट मुझे लगते हैं क्योंकि यहाँ पर द्रेश्टी के इनकी एक किताब भी रखी हुई है क्योंकि बहुत सारे चात्रिया भी जनना चाते हैं कि उसमें UPSC के S पर रहते हैं इस पी दीमा या SSC के तो इसमें सबसे द्रेश्टी के ही रहते हैं यहाँ पर उनका यह देशी जुगाल कपने टांगने का और टेबल एक रैक और बहाँ दिवाल पर देखेंगे और नोट पे कुछ लिखके लगाया हुआ है इधर इनका अलमीरा टाइफ का है कि इनको हर एक रूम में है यह हर एक स्टुडेंट को प्रोवाइड किया गया है एक बैड एक टेबल एक चेयर और एक रैक और रेंट नो हजार है ठीक है और खाना थ्री टाइम का और वाइफाई और पानी वासिंग मसीन यह सारी चीचर जो भी है आपकी सब कुछ यहां पर है यह उनका एक बैड है तो कि जिसकी कंडिशन काफी अच्छी है और हर रूम में एक विंडो भी है कहीं न कहीं लोग कहते हैं सिवंभाई विंडो नहीं है किसी पीली में तो यहां पर आप देखे औलाइन औलाइन और इनके रूम में हम आचके हैं क्या नाव है अपका अदलीप आप कहां से हैं अदलीप जी मैं यूपी से हूँ यूपी तो बहुत बड़ा है न 75 प्रियाग्रास तो अभी आप विकास दिभीकिरती सर की क्लास ले रहे थे जी कितने दिन पहले आइस पी जब आप आये थे आपने एक महीने का रेंट दिया था उसके साथ और कितने पैसे दिये थे अब याप एक बर आईए अंदर आईए आप आप देख सकते हैं जुनून देख सकते हैं मुखरजी नगर में आके बच्चे किस सरीके से तयारी करते हैं यहां पे अभी दिभीकि हैं हर रूम में दी गई है टेबल रेक रैक चेर लाइटिंग वाइटिंग कोई बिल्कुल अच्छी है कोई दिक्कत नहीं है यहां इनका समान रखा है और इनकी दिलीब जी के लिए हमारी पूरी सुपकामना है क्योंकि जिस काम के लिए आई हैं वो काम पूरी लगन इमा रूम लेना है सिंगल तो इस्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दिये गए हैं आप उस पर कॉल कर सकते हैं और एक चितर मैं आपको ध्यान से वता देना चाहता हूं इनके गल्स के पीजी भी है यह हमने आपको वैस का भी दिखाया है लेकिन बहुत जल्दी हम गल्स का भी दि